Hello everyone, welcome back to my channel. अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए।
आज के वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि आपका DRDO ceptam 10 का जो result है वो कब आउट होगा। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, सो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ओके, अगर हम देखें तो आपके जो DRDO के एग्ज़ाम को thirty days to thirty two days जो है ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुके हैं, बट अभी तक result नहीं आया है। तो अगर कंपेयर करें हम लोग टेक्नीशियन के result से, तो देखिए थर्टी फाइव डेज़ के बाद, ऑलमोस्ट थर्टी फाइव डेज़ के बाद आपका टेक्नीशियन ए का result आ गया था। तो अब स्टूडेंट ये बोल रहे हैं कि हमारा result अभी तक क्यों नहीं आ रहा है। तो अगर हम लोग एक छोटा सा कंपैरिजन देखें तो टेक्नीशियन में जो पोस्ट थी वो as comparison to DRDO ceptam 10 वो काफ़ी कम थी और उस वहाँ पे एक नंबर ऑफ़ कैंडिडेट्स भी आपके काफ़ी कम थे। ठीक है, यहाँ देखें तो पोस्ट ज़्यादा है, आपके नंबर ऑफ़ कैंडिडेट्स भी ज़्यादा हैं। ठीक है, तो उस हिसाब से अगर अंदाज़ा लगाया जाए तो आपका जो result है वो थोड़ा सा डिले हो सकता है और आपका result ट्वेंटी फाइव के बाद या हो सकता है कि ट्वेंटी एट, ट्वेंटी नाइन या फर्स्ट वीक ऑफ मई में भी आपका result आ सकता है। तो आपको जो है टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि नंबर ऑफ़ कैंडिडेट्स ज़्यादा है तो शायद आपके result में और दस बारह दिन डिले हो सकता है। ठीक है, बस आपको क्या करना है, रेगुलर बेसिस पे आपको हर बार एक बार जाके DRDO की साइट को चेकआउट कर लेना है कि कुछ नया नोटिस तो नहीं है। बाकी अगर एक्सपेक्टेड डेट देखा जाए तो I think so कि आपका ट्वेंटी सेवन या ट्वेंटी एट को result आ सकता है, क्योंकि टेक्नीशियन के कंपैरिजन में आपका ceptam 10 A and A वाला जो result है वो थोड़ा सा लेट ही जाएगा, क्योंकि यहाँ पे नंबर ऑफ़ कैंडिडेट्स ज़्यादा हैं, because number of post जो है वो भी ज़्यादा है, अलग अलग पोस्ट हैं, आपकी वैकेंसीज ज़्यादा हैं अगर उसे कंपैरिजन करें तो। बाकी तो तीस दिन के बाद कभी भी result आ जाता है और आपका तीस दिन कंप्लीट हो चुका है पेपर को, थर्टी से ज़्यादा ही डेज़ हो चुके हैं। सो result किसी भी टाइम किसी भी वक्त आ सकता है, आपको बस DRDO की साइट को चेकआउट करते रहना है। यहाँ पे मैंने आप सभी के लिए DRDO की साइट को ओपन किया है, यहाँ पे देख लेते हैं कुछ नया अपडेट है कि नहीं। स्क्रॉल डाउन करेंगे तो देखिए यहाँ पे कुछ भी नया मुझे नहीं दिख रहा है। ठीक है, कुछ भी आपका यहाँ पे न्यू इन्फॉर्मेशन नहीं है और कुछ भी लेटेस्ट अपडेट आता है तो मैं आपके साथ ज़रूर उसको शेयर करूँगी। तो आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। अगर वीडियो हेल्पफुल लगे तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। Thank you so much for watching this video. और आप र्यूमर्स पे बिलीव ना करें, खुद से ही चेक करते रहें साइट पे जाके, तो आपको पता चल जाएगा कि अभी result result नहीं आया है। ठीक है, अब result को आने में थोड़ा कुछ वक्त लग सकता है और ट्वेंटी फिफ्थ के बाद तो ट्वेंटी फिफ्थ अप्रैल के बाद कभी भी आपका result आ भी सकता है। ठीक है, thank you so much.